जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं और चार ऐसे लोगों को चक्रव्यूह के चक्र में फंसाते हैं जिनकी पोल पट्टी सुनकर हर कोई हैरान हो जाए। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसे हैं Akhilesh Yadav, Congress party, scrap mafia Ravi Nagar और माफिया मुख्तार अंसारी का करीबी Reyaz Ansari. इन सभी का सारा काला चिट्ठा आपके सामने खोलते हैं और एक एक करके बताते हैं इन सभी की करतूत।
विपक्षियों में शुरू हुई मारामारी, Mayawati का नाम लेने पर पड़ी डांट, Scrap Mafia पर ताबड़तोड़ एक्शन, मुख्तार के करीबी पर कसा शिकंजा।
INDIA गठबंधन में Mayawati की पार्टी बहुजन समाज पार्टी यानी कि BSP शामिल होगी या नहीं, इसका अभी तक किसी को भी जवाब नहीं मिला है। वहीं उत्तर प्रदेश में कड़ाके की ठंड के बीच सियासी तापमान चढ़ा हुआ है। Samajwadi Party यानी सपा प्रमुख Akhilesh Yadav के बयान से बसपा सुप्रीमो का माथा ठनक गया है और उन्होंने पलटवार करते हुए अनर्गल बातें करने का आरोप लगाते हुए Akhilesh Yadav को अपने गिरेबान में झांकने की नसीहत दे दी है। दरअसल हाल ही में Akhilesh Yadav ने बसपा के भारतीय राष्ट्र विकासशील समावेशी गठबंधन यानी INDIA alliance में आने के सवाल पर भरोसे के संकट का जिक्र किया। माना जा रहा है कि बसपा चीफ अखिलेश की इसी टिप्पणी से काफी ज्यादा नाराज है। वहीं अब बसपा चीफ ने लिखा कि
अपनी व अपनी सरकार की खासकर दलित विरोधी रही आदतों, नीतियों एवं कार्यशैली आदि से मजबूर सपा प्रमुख द्वारा BSP पर अनर्गल तंज कसने से पहले उन्हें अपने गिरेबान में भी झांक कर जरूर देख लेना चाहिए कि उनका दामन भाजपा को बढ़ाने व उनसे मेलजोल के मामले में कितना दागदार है।
बसपा सुप्रीमो Mayawati ने अपने ट्वीट से सीधा सीधा सपा का नाम लेते हुए तंज कसा है और सपा को अपने गिरेबान में झांकने की नसीहत दे डाली है। वहीं बसपा सुप्रीमो Mayawati ने एक और ट्वीट कर लिखा कि
साथ ही तत्कालीन सपा प्रमुख द्वारा भाजपा को संसदीय चुनाव जीतने से पहले व उपरांत आशीर्वाद दिए जाने को कौन भुला सकता है, और फिर भाजपा सरकार बनने पर उनके नेतृत्व से सपा नेतृत्व का मिलना जुलना जनता कैसे भुला सकती है। ऐसे में सपा सांप्रदायिक ताकतों से लड़े तो ये उचित होगा।
दरअसल सपा प्रमुख Akhilesh Yadav ने शनिवार को बलिया में Mayawati पर बड़ी टिप्पणी की थी। उन्होंने बसपा अध्यक्ष Mayawati के INDIA गठबंधन में शामिल होने पर गठबंधन के मजबूत होने को लेकर पूछे जाने पर Mayawati पर भरोसे के संकट की बात कही। यादव ने पलटवार पत्रकारों से सवाल किया, उसके जवाब का भरोसा आप दिलाइए।
बात का भरोसा आप में से कौन दिलाएगा? तो अब Mayawati के ट्वीट को अखिलेश के इसी बयान से जोड़कर देखा जा रहा है। दूसरी खबर भी Mayawati से जुड़ी हुई है। लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुटी विपक्षी पार्टियों के साथ कब क्या हो जाए कुछ पता नहीं चल रहा है। एक तरफ लोकसभा के लिए वक्त धीरे-धीरे रेत की तरफ फिसल रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ विपक्ष में सीट शेयरिंग को लेकर मारामारी चल रही है। गठबंधन के नाम पर एक दूसरे को नीचा दिखाया जा रहा है। वहीं हाल ही में Mayawati का नाम सुनते ही कांग्रेस पार्टी में भूचाल आ गया, बवाल हो गया। दरअसल दिल्ली की तरह ही लखनऊ में भी कांग्रेस की एक बैठक हुई, जहां चर्चा के बीच बसपा सुप्रीमो Mayawati का जिक्र किया गया। मुजफ्फरनगर से पार्टी के एक पूर्व विधायक ने कहा कि हमें Samajwadi Party के बदले BSP से गठबंधन करना चाहिए और Mayawati का नाम सुनते ही बैठक की अध्यक्षता कर रहे Avinash Pandey ने उन्हें डांट कर चुप करा दिया और आगे कहा कि हमारा गठबंधन Samajwadi Party से है, हम उनके साथ ही चुनाव लड़ेंगे। वहीं Mayawati के नाम को लेकर समाजवादी में भी यही हाल देखने को मिल रहा है, जिसका जिक्र हमने पहली खबर में ही कर दिया है, जहां हाल ही में Akhilesh Yadav ने कहा कि BSP की गारंटी कौन लेगा। वहीं दिल्ली में UP Congress के नेताओं की मीटिंग में भी Rahul Gandhi ने यही बात की थी। उस दिन भी कांग्रेस के करीब 20 नेताओं ने गठबंधन में BSP को लाने की मांग की थी। वहीं हाल ही में लखनऊ में हुई कांग्रेस की मीटिंग में कई बातों पर चर्चा हुई, जहां कांग्रेस के केंद्र नेतृत्व में यूपी के पार्टी नेताओं से 100 दिन देने की अपील की है। Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी का यही संदेश है। लखनऊ में कांग्रेस नेताओं की बैठक में यूपी के पार्टी प्रभारी Avinash Pandey ने इस संदेश के बारे में अपने सभी साथियों को बताया। उन्होंने कहा कि ये 100 दिन ही लोकसभा में पार्टी का भविष्य तय करेंगे। पार्टी के सीनियर नेताओं की बैठक में कई फैसले लिए गए। पार्टी का प्रभारी बनने के बाद Avinash Pandey का ये पहला यूपी दौरा है। उनसे पहले प्रियंका गांधी के पास ये जिम्मेदारी थी। लखनऊ आने से पहले Avinash Pandey और प्रियंका गांधी के बीच लंबी बैठक हो चुकी है। दो दिनों के दौरे के पहले दिन Avinash Pandey ने सबसे पहले कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं के साथ मीटिंग की। इस मीटिंग में सांसद, पूर्व सांसद, विधायक और पूर्व विधायकों को ही बुलाया गया था। चुनाव के लिहाजे से संगठन को कैसे मजबूत करना है, Bharat Nyay Yatra की तैयारी और उसका मैसेज गांव-गांव तक पहुंचाने को लेकर चर्चा हुई। फैसला हुआ कि 11 से 13 और फिर 16 से 18 तक कांग्रेस की जोन स्तर पर बैठक होगी। मकर संक्रांति 14 जनवरी को है, उसके ठीक अगले दिन 15 जनवरी को कांग्रेस के नेता अयोध्या जाने वाले हैं। वहीं यूपी में कांग्रेस के संगठन के हिसाब से 6 हिस्सों में बांटा गया है। पार्टी की इस तरह की बैठकें वाराणसी से लेकर मेरठ तक करने का फैसला हुआ है। Rahul Gandhi की Bharat Nyay Yatra 14 जनवरी से शुरू हो रही है और यात्रा सबसे अधिक यूपी में ही रहेगी।
राज्य के पास जिलों से होकर ये यात्रा गुजरेगी। मीटिंग में फैसला हुआ कि जिन इलाकों में यात्रा नहीं जाएगी उन इलाकों से भी इसे जोड़ा जाए। इसके लिए उन जिलों के न्याय पंचायतों से कम से कम एक कार्यकर्ता को यात्रा में बुलाने की बात कही गई है। वहीं महात्मा गांधी के शहीद दिवस यानी कि 30 जनवरी 2024 तक चार दिनों के लिए कांग्रेस पार्टी एक सांकेतिक यात्रा भी करेगी। यूपी के सभी जिलों में 26 जनवरी से कुछ दूर तक इस तरह की यात्रा आयोजित करने का फैसला हुआ है। अगली खबर में बात गैंगस्टर रवि नागर की, जहां उत्तर प्रदेश की ग्रेटर नोएडा पुलिस गैंगस्टर रवि नागर उर्फ रवि काना के खिलाफ एक्शन तेज कर चुकी है। सरिया और Scrap Mafia Ravi Nagar गिरोह के खिलाफ नोएडा कमिश्नरेट पुलिस लगातार एक्शन ले रही है। केस दर्ज होने के बाद से फरार चल रहे रवि काना के खिलाफ शुक्रवार को पुलिस ने लुकआउट नोटिस भी जारी कर दिया है। उसकी लगभग 200 करोड़ रुपए की संपत्ति सील करने के साथ साथ चार बैंक खातों को भी फ्रीज कर दिया गया है। इन खातों में चार करोड़ रुपए की धनराशि जमा बताई गई है। वहीं शनिवार को बीटा टू थाना पुलिस ने नॉलेज पार्क थाना क्षेत्र के शहदारा गांव में गिरोह की पांच दुकानें और 4000 वर्ग मीटर का प्लाट भी कब्जा कर लिया है। इसकी कुल कीमत करीब 60 करोड़ रुपए बताई जा रही है। वहीं गैंगस्टर केस में पुलिस ने सालारपुर गांव निवासी Vicky उर्फ दौलत को गिरफ्तार किया है, उसे अरेस्ट कर लिया है। पुलिस ने आरोपी Vicky उर्फ दौलत से पूछताछ भी की। जानकारी के मुताबिक Vicky रवि काना गिरोह के लिए स्क्रैप खरीदने, बेचने से लेकर माल इधर से उधर भिजवाने का काम किया करता था। गैंगस्टर केस में कुल 16 आरोपियों को नामजद किया गया है। इस केस में अब 9 आरोपी फरार चल रहे हैं। फरार आरोपियों में गैंगस्टर माफिया रवि काना, उसकी पत्नी मधु, सेक्रेटरी बताई जा रही काजल झा भी शामिल है। पुलिस इनकी गिरफ्तारी के लिए कई शहरों में लगातार दबिश दे रही है। रवि काना और उसके गिरोह पर सामूहिक दुष्कर्म और गैंगस्टर एक्ट का केस दर्ज होने के बाद पुलिस की कई टीमें दिन रात कार्रवाई में जुटी है। कई पुलिस टीमें गिरोह के फरार आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए लगातार दबिश भी दे रही है। इसी कड़ी में पुलिस ने शनिवार को सहदारा गांव के दबिश देकर कार्रवाई की। कब्जे में लिए गए प्लाट और दुकानें गिरोह ने काली कमाई खपाने आदि के लिए कुछ महीने पहले ही ली थी। आखिरी खबर में बात मुख्तार अंसारी के करीबियों पर टूटे मुसीबतों के पहाड़ की। माफिया मुख्तार अंसारी के करीबी और पच्चीस हजार के इनामी बहादुरगंज नगर पंचायत अध्यक्ष Reyaz Ansari की मुश्किलें कम होने का नाम ही नहीं ले रही है, वो बढ़ती ही जा रही है। वार्ड नंबर पांच डाकियानगंज निवासी गोपाल जायसवाल ने Reyaz Ansari, उसके दामाद और दो अज्ञात के खिलाफ जमीन हड़पने के मामले में मुकदमा दर्ज कराया है। उन्होंने तहरीर देकर पुलिस को बताया कि पैतृक जमीन पर नगर पंचायत बहादुरगंज में है। पारिवारिक बंटवारा पिता और चाचा के बीच में हुआ है। भाई बेचू प्रसाद और उन्होंने हिस्से पर मकान बनाया था। भाई बेचू प्रसाद के निधन के बाद 2021 में उनकी पत्नी शकुंतला देवी बंटवारे के बाद साल 2021 में अपना हिस्सा इक्यासी वर्ग मीटर बहादुरगंज नगर पंचायत के चेयरमैन Reyaz Ansari के दामाद शहर कोतवाली की सट्टी मस्जिद निवासी एहतशाम को बेनामा करा दी थी और बनारस जाकर रहने लगी।
कुछ दिन बाद Reyaz Ansari के साथ उसका दामाद एहतशाम अंसारी और अन्य दो लोग घर आए और जबरदस्ती मुझे गाड़ी में बैठाया और लेकर चले गए। वहां Reyaz Ansari और उसके साथ के लोगों द्वारा मुख्तार अंसारी का नाम लेते हुए धमकी दी, कहा कि मकान मुझे दे दो नहीं तो पूरे परिवार को खत्म कर देंगे। घटना के बारे में पत्नी और बच्चों को बताया। पूरा परिवार सहमा हुआ था।
वहीं उन्होंने आगे बताया कि दूसरे दिन Reyaz Ansari उसका दामाद दो लोगों के साथ पहुंचे और घर से निकालकर ताला बंद कर दिया। डरकर बलिया जाकर रहने लगे। इसी बीच रियाज और उसके दामाद घर में रखा गैस सिलेंडर, चूल्हा, पीतल और फूल के बर्तन और अन्य घरेलू सामान उठाकर लेकर चले गए। बच्चों के भविष्य को देखते हुए तत्कालीन इसकी सूचना नहीं दे सका। हालांकि अब पुलिस ने मुख्तार के करीबी Reyaz Ansari के साथ साथ चार के खिलाफ FIR दर्ज कर दी है और मामले की जांच चल रही है। आज हमने देखा कैसे चक्रव्यूह के चक्र में Akhilesh Yadav, Congress party, scrap mafia Ravi Nagar और माफिया मुख्तार अंसारी का करीबी Reyaz Ansari फंसे और उनकी पूरी पोल पट्टी खुलकर सबके सामने आ गई। चक्रव्यूह में फिलहाल के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे सनसनीखेज खुलासों के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।